आप सभी दोस्तों का स्वागत है आपके यूटूब चैनल इस्टेडी ओनलाइन चैनल में अगर आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो फड़ फड़ चैनल को सस्क्राइब करें वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें और latest notification के लिए bell icon की को press कर दे ताकि सबसे पहले आपको notification प्राप्त हो सके वीडियो को start करते हैं आज हम cover करने वाले हैं इस वीडियो के मध्यम से सीधी जिला तो वीडियो में अंदर तक बने रहेगा और जो भी दोस्त नए हैं वीडियो को पहली बार देख रहे हैं जिन्होंने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया वो जल्दी से चैनल को subscribe जरूर कर दीजेगा चलिए start करते हैं सीधी जिला तो सीधी जिला रिवा संभाग के अंतरगत आता है और इस जिले में साथ तैसीले सामिल हैं कौन कौन सी तो गपत बनस्ट, चुरहट, रामपुर, नैकिन, मजहोली, सिहवाल और कुसमी आदी तैसीले सीधी जिले के अंतरगत आती है नेक्सट है, सीधी का कुल भोगौलिक छेत्रफल 10,532 किलो मीटर तक इसका विस्तार है ध्यान में रखेगा, कितना 10,532 किलो मीटर तक सीधी जिले का विस्तार है चलिए नेक्सट है, सीधी मद्यपरदेश के उत्तरपूरू चोर पर इस्तित जिला है दोस्तो सीधी जिला मद्य प्रदेश के किस दिशा में है तो वह उत्तर पूरु की छोर में इस्तेते ध्यान में रखेगा और वर्स 2011 की जनगर्णा के नुसार सीधी जिले का साक्षरता दर 64.4 परतीसत है और सीधी जिले का लिंगा नुपात 1000 पूरुस पे 957 महिला यहाँ पे सामिले द्यान में रखेगा अगर हम बात करते हैं भासाओं की तो यहाँ पर बगेली वा हिंदी भासा बोली जाती है कौन सी भासा बगेली वा हिंदी भासा द्यान में रखेगा चलिए नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं सीधी जिले के उद्योग तो सिंगरोली कोईला खान इंडस्टीज एंटी पीसी और बिंद्याचल थर्मल पावर इस्टेशन यह कहां है सीधी जिले में द्यान में रखेगा सिंगरोली कोईला खान इंडस्टीज एंटी पीसी और बिंद्याचल थर्मल पावर इस्टेशन यह सीधी जिले में इस्थेत है चलिए next है सोन घड़ियाल अब्यारन सहडोल और सीधी जिले की सीमा पर इस्तित है दोस्तों बहुत important है नोट कर लिजिएगा सोन घड़ियाल अब्यारन ये कहां पर है तो सहडोल और सीधी की सीमा पर इस्तित है चलिए नेक्स्ट है बगदरा यहाँ पर कोईला खदान इस्तित है सीधी के बगदरा में कोईला खदान इस्तित है ध्यान में रखेगा चलिए नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट है संजय गांधी राष्टी उद्धियान यह कहां पर है तो यह सीधी जिले में इस्तित है दोस्तो बहुत इंपोर्टेंट है यह इक्जाम में कई बार पूछा जा चुका है संजय गांधी राष्टी उद्धियान कि जिले में मद्ध प्रदेश के तो वह सीधी ज 2007 में प्रोजिक्ट टाइगर में समलित किया गया था दोस्तों इसको भी ध्यान में रखीगा और वर्तमान समय में इस राश्टी उद्यान का अधिकांस भाग 36 गड़ राजी के कोरिया जिले में आता है ध्यान में रखीगा चलिए नेक्स्ट है सीधी जिले से सोन गोपद और बनास नदियां प्रवाहित होती है कौन-कौन सी सोन गोपद और बनास नदियां सीधी जिले से प्रवाहित होती है चलिए नेक्स्ट देखते है कोरंडम नामक खनिश का उत्पादन सीधी जिले में होता है तो वह सीधी जिले में होता ध्यान में रखीगा और बात करें सीधी जिले के बगवार में जेके सिमेंट प्लांट और भारत सिमेंट के कारखाने इस्तित ध्यान में रखिएगा चलिए next है सीधी में Northern Coal Field Limited NCL का मुख्याल है दोस्तों बहुत important है NCL यानि Northern Coal Field Limited का मुख्याल है कहा है मद्य प्रदेश के के जिले में तो वह सीधी जिले में चलिए next देखते है तो next है अभ्यारन तो यहाँ पर रिस्तित है सीधी जिले में सोन अभ्यारन बगदरा अभ्यारन और संजय डूबरी अभ्यारन कौन-कौन से तीन अब्यारण है, सोन अब्यारण, बगदरा अब्यारण और संजय डूबरी अब्यारण ध्यान में रखिएगा जिसमें नोट कर लेजिएगा बगदरा और डूबरी कोईला उत्पादन छेतर भी है दोस्तो ये बगदरा और डूबरी जो है वो अभ्यारण भी है और यहाँ पर कोईला उत्पादन छेतर भी है चलिए next है परियोजना है तो यहाँ पर रिस्तित है बार्ण सागर परियोजना जो किस नदी पर है सोन नदी पर बने धियान में रखेगा सीधी में कौन सी परियो परियोजना बार्ण सागर परियोजना और यह किस नदी पर रिस्तित है सोन नदी पर चलिए next देखते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों उमीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब जरू कर दीजेगा और नेक्स्ट नॉटिफिकेशन के लिए बेल आइकन की को भी प्रेस कर दीजेगा चलिए दोस्तों मिलते हैं मद्वर्दे समान ग्यान के नेक्स्ट पार्ट में तब तक के लिए जैहिन जै भारत